हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel online Navya academy में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले करंट अफेयर के नेक्स्ट पार्ट 25 जनवरी के जो करंट अफेयर्स के बारे में। तो सबसे पहले तो सबसे इस दिन का देखते हैं कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस और भारतीय पर्यटन दिवस जो है वो मनाया जाता है 25 जनवरी को, ठीक है। प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और राष्ट्रीय मतदाता दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन यानी कि 25 जनवरी 1950 को, 25 जनवरी 1950 को, 25 जनवरी 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग का की स्थापना की गई थी, जो कि क्या है, संवैधानिक निकाय है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बाकी क्या करंट अफेयर के बारे में और फिर देखते हैं बाकी। हाल ही में भारत की दिग्गज दिग्गज मुक्केबाज और छः बार की विश्व champion champion M C Mary Kom ने मुक्केबाजी से शासन संन्यास लेने की घोषणा की। तो ये तो आपके पास न्यूज़ हो गई कि, कि क्या न्यूज़ हो गई कि यानी कि एम सी मेरी कॉम ने क्या किया, मुक्केबाजी से संन्यास ले लिया है, ठीक है। भी क्वेश्चन भी पूछ सकता पूछ सकता है कि किसने संन्यास लिया है ना। लेकिन इनकी उपलब्धियाँ जो हैं, इनकी उपलब्धियाँ हैं, छः बार इनको मुक्केबाजी चैंपियनशिप विजेता घोषित किया गया है और छः बार विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जीतने वाली ये विश्व की पहली महिला हैं, ठीक है। पाँच बार इन्होंने एशियाई चैंपियनशिप जीता है और 2014 में एशियाई खेलों में 2014 के एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला मुक्केबाज हुई हैं एमसी मेरी कॉम। साथ ही इन्होंने 2012 में जो लंदन का ओलंपिक हुआ था, लंदन ओलंपिक में इन्होंने कांस्य पदक जीता था, ठीक है। सिल्वर मेडल जो था इन्होंने जीता था, सॉरी ब्रॉन्ज, सिल्वर नहीं ब्रॉन्ज मेडल। तो कांस्य पदक इन्होंने जीता था 2012 के ओलंपिक गेम्स में। इनका जन्म 24 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को मणिपुर के चुराचांदपुर ज़िले में हुआ था, ठीक है। अब इनके जो पुरस्कार जो दिए गए हैं एम सी मेरी कॉम को 2006 में, देखो आपको ये याद रखना है, 2006 में, फिर 2013 में और फिर 2020 में, तीन इनको पुरस्कार मिले हैं और साथ ही 2009 में एक पुरस्कार मिला है। तो पहले हम पद्म पुरस्कार जो यहाँ पे देखेंगे तो 2000 सब देखो, अगर जब भी पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं तो वो दिए जाते हैं, सबसे जो छोटा होता है इनमें पद्मश्री होता है, फिर पद्म भूषण, उससे थोड़ा ऊपर पद्म भूषण और उससे ऊपर पद्म विभूषण। तो 2006 में सबसे पहला पुरस्कार पद्मश्री, 2013 में पद्म भूषण और 2020 में पद्म विभूषण। तो आप इस तरीके से याद रखते हैं, पहले पद्मश्री, क्योंकि जो कोई पुरस्कार दिया जाएगा तो पहले पद्मश्री, फिर उससे ऊपर दिया जाता है पद्म भूषण, फिर पद्म विभूषण। तो 2006 में एम सी मैरी कॉम को पद्मश्री, 2013 में पद्म भूषण और 2020 में पद्म विभूषण। 2009 में एम सी मेरी कॉम को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट।
जादुंग गांव उत्तराखंड के किस ज़िले में स्थित है? तो जादुंग गांव जो है, इससे पहले भी हमने इसके बारे में बात की थी कि जो केंद्र सरकार के द्वारा ब्रॉडबैंड या वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जहां पर उत्तराखंड या भारत के सीमांत गांवों को क्या किया जा रहा है, उनको अच्छा यानी कि एक रोजगार के के रूप से, पर्यटन के रूप से उनको विकसित किया जा रहा है। तो उन्हीं गाँवों में शामिल है उत्तराखंड के इक्यावन गांव वहाँ पे आए हैं और उतनी गांव में शामिल है जादुंग गांव। तो जादुंग गांव जो है वो भूटिया जनजातियों का यहाँ पर गांव है, जो कि उन्नीस सौ बासठ में हुए भारत चीन युद्ध के कारण इसको खाली करवा दिया गया था। तो यही इसीलिए गांव चर्चा में रहा है। तो मैंने यहाँ पे डाला कि जादुंग गांव जो है वो कहाँ पर स्थित है, उत्तरकाशी में स्थित है। और यहाँ पे आपको इसे ध्यान रखनी है कि ये सीमांत गाँवों को जीवंत करने के लिए केंद्र सरकार के द्वारा ही चलाई गई योजना है, जहाँ पर उनको अलग-अलग तरीके से पर्यटन विकास की दृष्टि से, ठीक है, होम स्टे क्लस्टर क्लस्टर विकसित करने या पर्यटन के रूप में रोजगार देने के लिए, तो इस तरीके से वहाँ पर एक पहल की गई है, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ का जो भारत चीन युद्ध हुआ तो उस समय इन गाँवों को खाली करवा दिया गया था। नेक्स्ट आपके पास पीएम सूर्योदय योजना। पीएम सूर्योदय योजना की घोषणा जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 22 जनवरी 2024 को की गई थी। तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना से संबंधित जो है, तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना जो है इसके तहत क्या है, एक करोड़ घरों की छतों पर सोलर पैनल लगवाने की बात का लक्ष्य जो है रखा गया है। एक करोड़ घरों की छतों पर सोलर पैनल लगाने का लक्ष्य जो है वो सौभाग्य योजना के सॉरी सूर्योदय योजना के तहत रखा गया है, जिसमें आमजन का बिजली का बिल तो कम होगा ही, साथ ही बिजली में आपूर्ति के बिजली आपूर्ति के मामले में भी भारत आत्मनिर्भर बन सकता है। इसी तरह की एक योजना जो थी 2014 में चलाई गई थी, जिसको सौभाग्य योजना के नाम से जाना जाता है। तो सौभाग्य योजना में क्या था, हर घर को बिजली कनेक्शन से जोड़ना था, साथ ही सोलर पैनल लगाकर बिजली बनाने की योग्यता वहाँ पे की योजना जो थी वहाँ पे बनाई चलाई गई थी। तो सोलर पैनल लगाकर बिजली बनाने की योजना पहले भी चलाई गई थी और अभी फिर से सूर्योदय योजना जो है इसका यही कारण, यही इसका भी लक्ष्य है कि सोलर पैनल लगाने का इसमें लक्ष्य रखा गया है, जिससे बिजली आपूर्ति की जा सके और बिजली के बिल यहाँ पे वैसे ही कम हो जाएंगे, ठीक है। और 2014 में भी, लेकिन ये योजना 2014 की योजना जो थी ये सफल नहीं हो पाई थी। यहाँ पे लक्ष्य रखा गया था 2022 तक रखा, लक्ष्य रखा गया था चालीस हज़ार मेगावाट बिजली उत्पादन करने का, लेकिन 2023 दिसंबर के दो हज़ार तेईस के दिसंबर तक मात्र ग्यारह हज़ार मेगावाट ही बिजली उत्पादन भारत कर पाया था। इसी को ध्यान में रखते हुए ये 2022 का जो लक्ष्य है वो 2026 तक कर दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आपके पास सूर्योदय योजना और सूर्योदय और सौभाग्य योजना दोनों एक ही तरीके की हैं, पर उसी को पर यहाँ पे था जो हर घर को कनेक्शन बिजली कनेक्शन से जोड़ना था और यहाँ पे हर घर की छतों में सोलर पैनल लगाकर लगाना है, ठीक है। तो दो थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पे डिफरेंट है, लेकिन दोनों का एक ही है कि बिजली आपूर्ति में आत्मनिर्भर बनना है, ठीक है। दोनों योजनाओं का उद्देश्य एक ही है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट, जैसे मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 को 25 जनवरी 1950 को इंडिया इलेक्शन कमीशन का गठन किया गया था, यानी कि भारत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। भारतीय निर्वाचन आयोग जो एक संवैधानिक संस्था है, संवैधानिक और गैर संवैधानिक संस्था, ठीक है, दो संस्थाएँ दो तरीके से आपको संविधान में मिलता है, संवैधानिक और गैर संवैधानिक। संवैधानिक संस्थाएँ वे होती हैं जो संविधान लिखने के समय पहले से जोड़ दी गई थी, और गैर संवैधानिक वो होती है जो बाद में, यानी कि उन्नीस सौ लागू, यानी कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के बाद जोड़ी गई थी, जैसे योजना आयोग है, राष्ट्रीय विकास परिषद है, ठीक है, तो ये बाद में जोड़ी गई हैं तो उनको गैर संवैधानिक बोल सकते हैं। भारत के निर्वाचन आयोग जो है उससे संबंधित संविधान के अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस तक संविधान यानी कि निर्वाचन आयोग की बात करता है, निर्वाचन आयोग से संबंधित है 324 से तीन सौ उनतीस में। और भारत के निर्वाचनों को संभाल या भारत में जो भी पदों के लिए निर्वाचन जो होगा वो निर्वाचन आयोग कराएगा, ये तो अनुच्छेद 324 बताता है, ठीक है। साथ ही यहाँ पे वोट देने का अधिकार है, वयस्क मताधिकार है, ठीक है, 18 साल एज होगी, तो सारी चीज़ें यहाँ पे तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस के अंतर्गत रखी गई हैं। 2000 जो भी अभी जो हाल ही में जो मतदान दिवस यानी कि 2024 जो मतदान दिवस मनाया गया, ये चौदहवां मतदान दिवस मनाया गया। तो यानी कि हिसाब से अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो 2011 में इसकी शुरुआत हुई थी। तो पहला मतदान दिवस जो है वो 2011 में मनाया गया था और अभी चौदहवां मनाया गया 2024 में, ठीक है। साथ ही यहाँ पे बात करेंगे पहले चुनाव या निर्वाचन आयुक्त कौन थे, तो वो सुकुमार सेन थे। मुख्य चुनाव आयुक्त या अन्य चुनाव आयुक्त जो होते हैं उन सभी की नियुक्ति जो होती है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और मुख्य चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो। मतलब अगर छः वर्ष उसकी आयु पूरी हो जाती है लेकिन उसकी रिटायरमेंट एज 65 ईयर है और उससे पहले छः वर्ष पूरे हो, यानी मान लीजिए चौंसठ वर्ष व्यक्ति की आयु है चौंसठ चौंसठ वर्ष, ठीक है, 64, लेकिन उससे पहले छः वर्ष पूरे हो चुके हैं, उससे कार्यकाल पूरा हो चुका है तो रिटायरमेंट ले लेगा, ठीक है। या ये भी हो सकता है कि उनकी एज पैंसठ वर्ष हो चुकी है लेकिन अभी जो कार्यकाल छः वर्ष पूरा ना हो नहीं हुआ है तो यानी कि तब भी रिटायरमेंट ले लेगा। तो यानी कि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो होता है वो रिटायर हो जाता है। साथ ही उसके अन्य जो निर्वाचन आयुक्त होती हैं उनकी जो आयु होती है छः वर्ष या बासठ वर्ष जो भी पहले हों, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की नई इमारत कौशल भवन का उद्घाटन कहाँ पर किया? तो कौशल भवन का उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में, जो कि कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के लिए बनाई गई है। डेजर्ट नाइट अभ्यास जो है, डेजर्ट नाइट अभ्यास जो है वो फ्रांस और यूएई के साथ संयुक्त सेना के साथ भारत के द्वारा किया गया है अरब सागर में, ठीक है, तो जिसका नाम दिया गया है डेजर्ट नाइट।
हाल ही में केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए अनुवादिनी ऐप का अनुवादिनी ऐप लॉन्च किया है। तो आपके पास क्वेश्चन हो सक, ये बन सकता है कि हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा बहुभाषी शिक्षा के लिए कि, किस ऐप को लॉन्च किया गया है, यानी कि या शिक्षा कह सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में एक से अधिक भाषाओं में शिक्षा देने के लिए किस ऐप का आ, को लॉन्च किया गया है, तो यानी कि अनुवादिनी। आईसीसी पुरुष one day team of the year two thousand twenty three का कप्तान किसे बनाया गया है? रोहित शर्मा को बनाया गया है। बयालीस दिवसीय महामंडल महोत्सव जो है वो कहाँ पर मनाया जाएगा? मनाया जा रहा है अयोध्या में मनाया जा रहा है। चौदहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता 2024 कहाँ पर आयोजित की गई? विशाखापट्टनम में आयोजित की गई। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी 2024 को मनाया जाता है। इससे पहले वाले 24 जनवरी की वीडियो में आपके साथ ही मैंने डिस्कस किया था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास है तिरसठवीं central geological programming board CGPB की बैठक हाल ही में कहाँ पर आयोजित की गई? भोपाल में आयोजित की गई। वैश्विक शेयर बाजार सूची में हाल ही में जो वैश्विक शेयर बाजार सूची जो है जारी की गई, जहाँ पर भारत चौथे स्थान पर है। ग्यारहवां संयुक्त विशेष बल अभ्यास, तो ग्यारहवां संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है खंजर, ठीक है, तो ये कहाँ पर चलाया गया? तो ये चलाया गया जो अभियान या अभ्यास जो किया गया हिमाचल प्रदेश में किया गया है। खंजर अभियान जो अभियान जो है या अभ्यास जो है खंजर अभ्यास जो ग्यारहवां संयुक्त विशेष बल अभ्यास है और हिमाचल प्रदेश में ये अभ्यास किया गया है जो कि भारत और किर्गिस्तान के बीच किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों था आपके पास 25 जनवरी का करंट अफेयर का वीडियो। मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।